Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, क्या आपके बाल भी रूखे हैं, फ्रिजी हैं, बेजान हैं एंड आप इसके लिए बहुत सी रेमेडी यूज़ कर चुके हैं, फिर भी आपके बालों पे कुछ असर नहीं हो रहा है? तो आज की वीडियो खास आपके लिए है। आज मैं आपको इतनी इफेक्टिव रेमेडी बताऊंगी जो आपके हेयर्स की प्रॉब्लम को आसानी से सिर्फ एक बार में ही कम कर देगा। आपके हेयर्स इतने सुपर सिल्की शाइनी हो जाएंगे कि आप खुद यकीन नहीं कर पाएंगे। तो हमें इस हेयर मास्क क्रीम को बनाने के लिए चाहिए आलू। जी हाँ फ्रेंड्स, आलू। आज हम इस क्रीम को बनाने के लिए आलू का यूज करेंगे। कैसे आप आपके हेयर्स को खूबसूरत बना सकते हैं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए देखते हैं हम इसको कैसे बनाएंगे और कैसे यूज करेंगे। हम एक आलू लेंगे। फ्रेंड्स, आलू एक ऐसा मैजिकल इंग्रेडिएंट है जो हमारी स्किन के लिए तो बेनिफिशियल होता ही है, साथ में हमारे हेयर्स के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। फ्रेंड्स, जब आलू को हम हमारे स्कैल्प पे यूज़ करते हैं तो आलू हमारे स्कैल्प के पीएच लेवल को मेंटेन करता है, हमारे स्कैल्प से डैंड्रफ को दूर करता है। आलू में ऐसे एंटीऑक्सीडेंट मिनरल्स होते हैं जो हमारे रूखे सूखे बालों को शाइनी एंड हेल्दी बनाने में हेल्प करता है। फ्रेंड्स, जब हम आलू के इस हेयर मास्क को अपने बालों में यूज करेंगे तो ये हमारे बालों में कोलेजन को रिस्टोर करता है, उसे ठीक करने में हेल्प करता है। इससे हमारे बालों की ग्रोथ भी बढ़ती है, क्योंकि कोलेजन जो होता है बिल्डिंग ब्लॉक होता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए। आलू को छील के हम इस तरह से इसको कद्दूकस कर लेंगे। इसके बाद हम इसको पैन में या कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें दो कप पानी डालेंगे। फिर हम इसको गैस पे रख के बॉईल करेंगे। जब ये थिक हो जाएगा तब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे छन्नी की हेल्प से छान लेंगे। ये ऊपर बचा हुआ पार्ट है उसको हम फेंक देंगे। जो नीचे जेल है हम इसका यूज करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कॉर्न स्टार्च, जो आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जब तक कि ये स्मूथ पेस्ट ना बन जाए। अब हम इसको फिर से पैन में ट्रांसफर करके बॉईल करेंगे। हमें बस इसे एक बॉईल आने तक गर्म करना है, जिससे ये थिक क्रीमी पेस्ट बन जाएगा, इस तरीके से जैसे कि आप देख रहे हैं। अब हम इसको पाँच दस मिनट के लिए फैन के नीचे ठंडा करने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे one vitamin E capsule. Friends, vitamin E capsule हमारे हेयर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ये हमारे हेयर्स को शाइनी बनाने में हेल्प करेगा। अब हम इसमें डालेंगे one tablespoon coconut oil. Friends, coconut oil हमारे हेयर्स के लिए कितना ज़्यादा फायदेमंद होता है ये तो आप सबको पता ही है। ये हमारे हेयर्स को मॉइस्चराइज रखता है और हमारे हेयर्स को सिल्की शाइनी बनाने में हेल्प करता है।
अब ये रेडी है इस्तेमाल करने के लिए। इसे अब आपके साफ़ बालों पे यूज़ करें, यानी शैम्पू करने के बाद आपके बाल सूख जाएँ, तब आप इसका यूज़ करें। इस हेयर क्रीम मास्क को आप आपके बालों की लेंथ पे और आपके हेयर स्कैल्प पे लगाएँ। उसके बाद आप किसी भी शावर कैप से या कोई भी पॉलीथिन की हेल्प से आपके बालों को कवर कर ले, जिससे कि ये सूखे नहीं। फिर आप इसे कम से कम एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। एक घंटे बाद आप आपके बालों को नॉर्मल वाटर से धो लें। फ्रेंड्स, फिर हमारे हेयर्स को हम केमिकल फ्री शैम्पू से वॉश कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसे वीक में एक बार ज़रूर यूज़ करें। आप इसे यूज़ करोगे तो आप कुछ ही दिनों में देखोगे कि आपकी हेयर्स की भी ग्रोथ बढ़ने लगेगी और आपके हेयर्स सुपर सिल्की शाइनी हो जाएँगे। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए और मेरे चैनल को देखते रहिए। और अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care.